सुजानपुर शहर के वाड नमबर पांच में वर्षों पुरानी सीवरेज समस्या का समाधान हो गया है वाड नमबर पांच में इस योजना के लिए बिचाई जाने वाली पाइपलाइन हे तो खुदाई का कारिय लगभग पूरा हो गया है बताते चलें कि पहले पाइपलाइन विचाने के लिए लोगों की सहमती नहीं बन पा रही थी और वाड में सारफ जनिक रास्ते को लेकर भी विवाद था लेकिन वाड पारशद और भाजपा नेता के साथ साथ पूर्व मुख्यमंत्री प्रेमकुमार धुमल के निर्देश पर तमाम कारे आसानी से पूरा करवाया गया है वाड में सीवरेज पाइपलाइन बिचाने और सारफ जनिक रास्ते को बाहाल करने के लिए लोगों ने प्रशासन, वाड पारशद एवं पूर्व मुख्यमंत्री प्रेमकुमार धुमल का धन्यवाद किया है आप जो रास्ते का भी रुकावड बनी हुई थी उनको आमने मिल करके आपसमें हर किसी की बात सुनके जो आज सीवर का करे भी पूर्ण और जा रहा है और साथ ही साथ रास्ते का जो लिखत प्रमान पत्तर देकर जो सभी सहमती के अमसार मिल जुलके इस मसले को हल किया जिन्हों ने इस रास्ते के लिए इसके लिए हम तैय दिल से स्वागत करता हूं और प्रसासन से भी और दुमल जी से अग्रह किया था कि जो भी इस में अच्छन आएगी तो दुमल साहम ने जो पूरा से होग दिया इस कारे के लिए मैं उनका भी वाद नंबर नंबर 5 की तरफ से धन्यवाद करता हूं वाद नंबर 5 पॉर नंबर 5 प्रजों हो एद्रुपन्स करते हैं और जैसे हैं परते हैं जो प्रावर्म थे काप तो आमना जो कुछ मिल जुलके किया मतलों की सहमती के साथ भी जाया है तो यह आज बहुत ही मतलग है इसे डांक से काम अने जारहा है और लास तक होगा तो इसमें सभी की सहमती थी तो आज तो पता ही यह उसके बाद कोई मतलग है एक फुट जमीन छोड़के राजनी है तो यह सब मिलजूल के मतलब तब ही काम होते हैं यह मेरा मेरी कुछ नहीं यह सब कुछ दी रहा देगा और बाकी हम अब प्रशाशन का भी धन्य बाद और हमारी यह बैंजी मतलज्य जो बड़ परिशाद मतलज्य है ठीक है और शिरीद धुम्रची का मतलज्य है बहुत-बह दिवेह मार्चल टीवी के लिए सुजानपूर से गौरव जैन की रिपोर्ट